Friends AIS education YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम कवर करेंगे IGNOU के B A G B S C G B com G programme के BEVAE-181 course के ability enhancement course on environment का इंपॉर्टेंट MCQs मैं लेकर आया हूँ आपके लिए। सीरीज़ 1 अभी कवर करेंगे। इस छोटी सी वीडियो को देखने के बाद अच्छे से आप लोग कम से कम 100 से 150 MCQ कर पाएंगे इजीली। तो ये इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स मैंने निकाले जिनसे MCQ जनरली बनते हैं, तो अभी हम इनको कवर करेंगे। तो सबसे पहले जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे जरूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें वो आप लोगों तक पहुंच सके। तो अभी हम बात करते हैं, तो इसमें एनवायरनमेंट शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा के एनवायरनमेंट शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है घिरा हुआ, चारों ओर से घिरा हुआ। तो एनवायरनमेंट मतलब एनवायरनमेंट शब्द से फ्रेंच भाषा का एक शब्द है, तो ये इंपॉर्टेंट MCQ हैं। दूसरा आता है इकोलॉजी यानी कि पारिस्थितिकी। इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अर्नेस्ट हैकल ने 1869 में किया था। पारिस्थितिकी यानी कि इकोलॉजी वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत समस्त जीवों तथा भौतिक पर्यावरण के मध्य उनके अंतर संबंधों का अध्ययन किया जाता है, आपसी रिलेशनशिप का अध्ययन किया जाता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट यानी कि सतत विकास का अर्थ है वर्तमान की जरूरतों को पूरा करते हुए भावी पीढ़ियों के लिए संसाधनों को सुरक्षित रखना ही सतत विकास है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन विषुवत रेखा के निकट उत्तरी व दक्षिणी गोलार्ध में पाए जाते हैं, जहां साल भर तापमान और आर्द्रता काफ़ी उच्च रहती है तथा औसिक औसत वार्षिक वर्षा 200 सेंटीमीटर से भी अधिक होती है। यहाँ विश्व की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। इसे डोल ड्रम की पेटी भी कहा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट MCQ, इससे 3-4 बन रहे हैं। एक तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन विषुवत रेखा के निकट उत्तरी व दक्षिणी गोलार्ध में पाए जाते हैं, पहला MCQ। दूसरा MCQ बन रहा है डोल ड्रम की पेटी किसे कहा जाता है, तो आप बताएंगे क्लियरली उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन को ही डोल ड्रम की पेटी कहा जाता है। यहाँ पे विश्व की सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। जल पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप में पाया जाने वाला एकमात्र अकार्बनिक तरल पदार्थ है। सूर्य से प्राप्त ऊर्जा पृथ्वी पर विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में प्राप्त होती है। तो सूर्य से जो ऊर्जा आती है विद्युत चुंबकीय तरंग होती है, उनके रूप में हमें प्राप्त होती है। पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टांसले द्वारा 1935 में किया गया था। पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों का एक विशेष प्रकार होता है जिसकी रचना जैविक तथा अजैविक संगठनों से होती है। यह खुला तंत्र होता है जो वियोजक यानी डिकम्पोजर्स सूक्ष्म जीवों को वियोजक भी कहा जाता है। यह मृत पौधों और जंतुओं के जैविक पदार्थ को सड़ा गलाकर मृदा के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सूक्ष्म जीवों के अंतर्गत बैक्टीरिया तथा कवक को शामिल किया जाता है। तो MCQ इसमें बनता है जो डिकम्पोजर्स हैं वो हैं बैक्टीरिया और कवक, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट MCQ है।
मानव पर्यावरण संबंध के संभववादी उपागम के अनुसार मानव को पर्यावरण का एक सक्रिय तत्व माना जाता है। इसका विचार है कि मनुष्य पृथ्वी प्रकृति पर विजय प्राप्त कर चुका है तथा प्रकृति में मनचाहा परिवर्तन करने में समर्थ है। ये प्राकृतिक संसाधनों के अतिदोहन पर विश्वास करते हैं। मानव पर्यावरण संबंध के नवनियतवादी नियो डिटर्मिनिज्म उपागम के अनुसार प्रकृति का अत्यधिक दोहन विनाशकारी बताया है। इसके अनुसार मानव को प्रकृति के अनुसार अपने विकास की नीतियां बनानी चाहिए। सतत विकास की अवधारणा का विचार इसी उपागम से लिया गया है। तो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इसमें है, जो सतत विकास की अवधारणा का विचार किस उपागम से लिया गया, तो इसमें आपका आंसर आएगा नवनियतवादी यानी नियो डिटर्मिनिज्म उपागम के से लिया गया है। क्षारीय मृदा में उगने वाले पौधों को हेलोफाइटस कहा जाता है। लाल रंग प्रकाश संश्लेषण के लिए सबसे उपयुक्त रंग होता है। लाइकेन छोटी वनस्पतियों का समूह है जो कवक व शैवाल द्वारा निर्मित होती है। दक्षिणी पश्चिमी रूस के घास के मैदानों को स्टेपी कहा जाता है। दक्षिण अफ्रीका के घास के मैदानों को वेल्ड कहा जाता है। ब्राजील के घास के मैदानों को कैंपोस कहा जाता है। तो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू वन लाइनर इंपॉर्टेंट, आप लोग जरूर ध्यान से इन्हें सुने ताकि आप लोगों को याद हो सके और एग्जाम में आप सही कर सकें। पृथ्वी पर जल की कुल मात्रा समान रहती है, जबकि यह एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होता रहता है। यह प्रक्रिया ही जल चक्र कहलाती है। जैसा आपको पता है कि जल वाष्प बन के फिर वातावरण में जाता है बादल के रूप में, फिर से दोबारा बारिश के रूप में पृथ्वी पर आ जाता है, तो ये जल चक्र होता है। मानव पर्यावरण संबंध के नियतवादी डिटर्मिनिज्म उपागम के अनुसार मानव को पर्यावरण का एक तत्व माना जाता है। इसके अनुसार मानव प्रकृति के हाथ का खिलौना है, इसे पर्यावरणवादी उपागम भी कहते हैं। ताप अधिक होने पर जैव विविधता अधिक हो जाती है। वे जीव जो अपने भोजन के लिए प्राथमिक उपभोक्ताओं पर निर्भर होते हैं उन्हें द्वितीयक उपभोक्ता यानी कि मांसाहारी कहा जाता है। वे जीव जो द्वितीयक उपभोक्ताओं को अपना भोजन बनाते हैं उन्हें तृतीयक श्रेणी के उपभोक्ता कहा जाता है। ऐसे जीव जो सभी श्रेणी के मांसाहारियों का शिकार करते हैं उच्च स्तरीय उपभोक्ता कहलाते हैं। इनकी विशेषता यह होती है कि कोई अन्य जीव इन्हें मारकर नहीं खा सकता। ऐसे जीव जो भोजन के रूप में पादपों, शाकाहारी व मांसाहारियों पर निर्भर होते हैं उन्हें सर्वभक्षी कहा जाता है। मनुष्य इसका उदाहरण है। ये कंप्लीट मैं पिछली वीडियो में जो यूनिट थ्री की थी उसमें एग्जाम्पल के साथ कवर कर चुका हूँ, आप लोग उसे रिफर कर सकते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के घास के मैदानों को प्रेरी कहा जाता है। दक्षिण अमेरिका के घास के मैदानों को पंपास कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स कहते हैं घास के मैदानों को। टैगा वन आर्कटिक वृत्त 66.5 के चारों ओर, नॉर्थ के चारों ओर, यूरोप, एशिया व उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में पाए जाते हैं। इन्हें शंकुधारी वन भी कहते हैं। टैगा वन आर्कटिक वृत्त को चारों ओर पाए जाने वाले वनों को शंकुधारी वन कहते हैं, जो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में, एशिया में, यूरोप में भी पाए जाते हैं। इनका विस्तार सभी वन क्षेत्रों में सर्वाधिक है, जबकि जैव विविधता सबसे कम है इनमें। टैगा वन में सबसे अधिक मुलायम लकड़ी प्राप्त होती है। चीड़, देवदार, फर, स्प्रूस आदि मुलायम लकड़ियों वाले वृक्ष हैं जो इन वनों में पाए जाते हैं। विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर बढ़ने पर जैव विविधता में कमी आती है। ऊंचाइयों की अपेक्षा घाटियों में जैव विविधता अधिक होती है।
अम्ब्रेला प्रजाति एक विशाल जंतु या समुदाय होता है जिस एक प्रमुख प्रजाति के कारण अन्य प्रजातियों को स्वतः सुरक्षा मिल जाए, उस मुख्य प्रजाति को अम्ब्रेला प्रजाति कहा जाता है। जिस प्रकार बाघ को विशेष सुरक्षा देने के लिए टाइगर रिजर्व घोषित किए जाते हैं, इससे न केवल बाघ को बल्कि उस स्थान की अन्य प्रजातियां भी सुरक्षित हो जाती है। उसी प्रकार इस रिजर्व घोषित क्षेत्र में बाघ एक अम्ब्रेला प्रजाति है। तो अभी आपको समझ में आ गया होगा कि अम्ब्रेला प्रजाति क्या है। विशाल जंतु समुदाय होता है ये। कीस्टोन प्रजाति उस प्रजाति को कहते हैं जो अपने पारिस्थितिकी तंत्र में अत्यधिक प्रभाव रखती है। कीस्टोन प्रजाति के निर्धारण में उस प्रजाति के जीवों की संख्या अधिक संख्या को नहीं बल्कि परितंत्र में उसके कार्यों की गणना की जाती है। न्यूजीलैंड के घास के मैदानों को कैंटरबेरी कहा जाता है। पौधे क्लोरोफिल की उपस्थिति में सूर्य के प्रकाश द्वारा जल व ऑक्सीजन को ग्लूकोज में बदलते हैं। सूर्य के प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा के रूप में संचित कर अन्य जीवों के लिए भोजन उत्पादित करने के गुण के कारण भी हरे पौधों को प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। जो जीव अपने भोजन के लिए केवल प्राथमिक उत्पादों पर निर्भर करते हैं उन्हें प्राथमिक उपभोक्ता या शाकाहारी कहते हैं। उदाहरण चूहा, खरगोश, गाय, हिरण, बकरी, इन्हें द्वितीयक उत्पादक भी कहा जाता है। अगर उपभोक्ता ये प्राथमिक हैं लेकिन उत्पादक ये द्वितीयक हैं, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। प्राथमिक उत्पादक हरे पेड़ पौधे द्वारा आत्मसात की गई कुल ऊर्जा की मात्रा को सकल प्राथमिक उत्पादन कहते हैं। सकल प्राथमिक उत्पादन में से श्वसन द्वारा नष्ट ऊर्जा की मात्रा को घटाने पर प्राप्त सकल ऊर्जा को शुद्ध प्राथमिक उत्पादन कहते हैं। विश्व की औसत शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता 320 ग्राम प्रति वर्ग मीटर प्रति वर्ष है, जबकि उष्णकटिबंधीय वर्षावन तथा दलदली क्षेत्र व एस्चुरी में विश्व की सर्वाधिक शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता 2000 ग्राम प्रति वर्ग मीटर प्रति वर्ष पाई जाती है। परजीवी पैरासाइट्स वे होते हैं जो अपने भोजन तथा निवास दोनों के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं। मानव व पशुओं में लगने वाली जूं, पशुओं की खाल पर चिपकने वाली किल्ली इसके प्रमुख उदाहरण हैं। परजीवी यानी कि पैरासाइट्स जो अपने भोजन और निवास दोनों के लिए दूसरों पर निर्भर हो वो पैरासाइट्स होते हैं। जो पशुओं पर लगती हैं जूं और पशुओं की खाल पर चिपकने वाली किलनी इसके प्रमुख उदाहरण हैं। प्रीडेटर्स ऐसे जीव होते हैं जो केवल भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर करते हैं। आधार प्रजाति उस पर प्रजाति को कहा जाता है जो अन्य प्रजातियों के निर्माण व संरक्षण में आवश्यक व महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। समुद्री प्रवाल, मूंगा या कारेल इसका अच्छा उदाहरण है। कोरेल कोरल रीफ का निर्माण करती है जो अन्य जातियों के लिए निवास व प्रजनन स्थल के रूप में काम करती है। किसी क्षेत्र में प्राथमिक उत्पादक हरे पेड़ पौधे द्वारा प्रति इकाई सतह में प्रति इकाई समय में सकल संचित ऊर्जा की मात्रा को पारिस्थितिकी उत्पादकता इकोलॉजिकल प्रोडक्टिविटी कहते हैं। इकोटोन दो भिन्न भिन्न बायोम के बीच का क्षेत्र है। इन जगहों में दो अलग अलग समुदाय की प्रजातियों का मेल होता है। ऐसे स्थानों पर रहने वाली प्रजातियां जलवायु से अनुकूल करने में अधिक सक्षम होती है।
पृथ्वी तक पहुँचने वाली सौर ऊर्जा का करीब एक प्रतिशत भाग प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में प्रयुक्त होता है। तो सूर्य से पृथ्वी से, सूर्य से जो पृथ्वी पर ऊर्जा पहुँचती है उसका सिर्फ एक परसेंट भाग पौधे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में उपयोग करते हैं। ऊर्जा स्थानांतरण के 10 प्रतिशत के नियम के अनुसार एक पोषण स्तर से दूसरे स्तर पर मात्र 10 परसेंट ऊर्जा स्थानांतरित होती है। इस नियम को 1942 में लिंडेमान ने प्रतिपादित किया था। संकेतक प्रजाति किसी पौधे या जंतु की ऐसी प्रजाति है जो पर्यावरण परिवर्तन के प्रति बहुत अधिक संवेदनशील होती है। इसका अर्थ है कि जो प्रजातियां पारिस्थितिकी तंत्र की हानि होने पर शीघ्र संकेत करती हैं, संकेतक प्रजातियां कहलाती है। जैसे वायु प्रदूषण की अधिकता की जांच के लिए लाइकेन तथा जल प्रदूषण के लिए संकेतक के रूप में मछली को संकेतक प्रजाति माना जाता है। किसी भी परिस्थिति तंत्र में प्रति इकाई समय एवं प्रति इकाई क्षेत्र में जीवित पदार्थों के सकल शुष्क भार को बायोमास कहा जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे, बहुत ईजी है बायोमास। किसी भी पारिस्थितिक तंत्र कोई भी, उसमें प्रति इकाई समय प्रति इकाई क्षेत्र में जीवित पदार्थ के सकल शुष्क भार है वो बायोमास है। पीट मृदा में सर्वाधिक कार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। अल्फा अल्फा एक प्रकार की घास है। मटियार मिट्टी यानी क्ले सॉइल की जलधारण क्षमता सभी मिट्टियों में सर्वाधिक होती है। तो इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, ये जरूर आप नोट डाउन कर लें। गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द के जनक अर्निस नेस हैं। हरे पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया द्वारा सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा ग्लूकोज में परिवर्तित करते हैं। ज्वालामुखी विस्फोट से फास्फोरस चक्र पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है। सर्वाधिक लवणता मृत सागर में पाई जाती है। ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर प्रशांत महासागर में स्थित है। मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में सर्वाधिक वन आवरण क्षेत्र है। महासागरों की औसत औसत लवणता 35 परसेंट होती है। 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर पाई जाने वाली वनस्पति को अल्पाइन बायोम की श्रेणी में रखा जाता है। वायुमंडल में सर्वाधिक नाइट्रोजन गैस है 78 परसेंट। वायुमंडल में ऑर्गन गैस की मात्रा जीरो पॉइंट तिरानवे प्रतिशत है। कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है। वनस्पतियों के सड़ने से मीथेन गैस निकलती है। इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। जैविक अजैविक तत्वों का चक्र जैव भूरासायनिक चक्र बायोजियोकेमिकल साइकिल के रूप में चलता है। उष्मागति के प्रथम नियम को ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहते हैं। इसके अनुसार ना तो ऊर्जा का सर्जन होता है न ही विनाश होता है। ऊर्जा सिर्फ एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन होती है। उष्मागतिकी का द्वितीय नियम पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा के प्रवाहित होने की दिशा से संबंधित है। इसके अनुसार ऊष्मा सदैव अधिक ताप से निम्न ताप की ओर प्रवाहित होती है। पारिस्थितिकी पिरामिड की अवधारणा का प्रतिपादन चार्ल्स सैटन ने 1927 में किया था। खेती सबसे प्राचीन पद्धति झूम झूम खेती है। जो खेती की सबसे प्राचीन पद्धति मानी जाती है वो झूम खेती है। वन में पेड़ों की छाल पर लगने वाले सफेद पदार्थ को लाइकेन कहते हैं। सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र बात करें तो महासागर है। तो इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स थे एमसीक्यू पर्पज के लिए, ये मैंने इसमें से निकाल के छांट के आप लोगों के लिए तैयार किए वीडियो। तो आप इन लोगों को ज़रूर एक बार ध्यान से सुने ताकि आप लोगों के दिमाग में अच्छे से बैठ जाए और आप लोग अपने एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन अच्छे से कर सकें। तो आप लोग AIS EDUCATIONS YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहें। अभी जल्द ही हम चैप्टर वाइज MCQs भी कवर करेंगे। अगर सही रिस्पॉन्स इस वीडियो का मिला तो आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। तो डिटेल्स थी हमारी।